Hello friends, तो किस किसने आज का एपिसोड देख लिया? जिसने देख लिया बहुत बढ़िया, लेकिन जिसने नहीं देखा वो पहले जाके एपिसोड देखे, इसके बाद review देखे तो उसको ज्यादा मजा आएगा। अब आइए वीडियो शुरू करते हैं। big mom की पावर देख के hyogoro के पसीने छूट जाते हैं। वो बोलता है कि ये लेडी कितनी ज्यादा ताकतवर है। luffy बोलता है कि ये कोई आम लेडी नहीं है, ये फोर योंकोज में से एक योंको है। इसके बाद जो क्वीन होता है वो फिर दोबारा खड़ा होता है, बहुत लंबी जंप लेता है और big mom के ऊपर अपना सारा वेट डाल देता है। big mom भी उसका प्रेशर फील करती है, लेकिन क्वीन एक बहुत बड़ी गलती कर बैठता है। वो big mom को पोक करना शुरू कर देता है। वो बोलता है कि मैं red bean soup तुम्हें बिल्कुल नहीं दूंगा। यहां पे big mom का गुस्सा और पारा दोनों बहुत ऊपर चला जाता है। वो क्वीन को पकड़ता है, वो क्वीन को पकड़ती है और नचाना शुरू करती है। दोस्तों इतना लंबा चक्कर लगा देती है कि क्वीन को पहले पसीने छूट जाते हैं। इसके बाद वो क्वीन को सीधा चट्टान पे दे मारती है। क्वीन की जोन फॉर्म उसका साथ छोड़ देती है। इसके बाद जोन फॉर्म, किसी की जोन फॉर्म उसका साथ तब छोड़ देती है जब उसको बहुत भयंकर डैमेज पड़ता है और वो उस डैमेज को झेल नहीं पाता है। अब बाबा नुकी क्वीन को देखने के लिए आता है और बाबा नुकी बोलता है कि 1.3 बिलियन बेरीज का बंदा big mom के दो मूव्स नहीं झेल पाया। ये बड़ी ही अचंभे की बात थी। और अचंभे की बात यह भी है कि big mom ने अभी तक अपनी पावर यूज ही नहीं करी, वो बस अपना फिजिकल स्ट्रेंथ को यूज कर रही है। इधर caribou ने सारे कम्युनिकेशन सिस्टम को ठप कर दिया है, उसने सारे कम्युनिकेशन सिस्टम खराब कर दिए हैं। और राइजू, राइजू ने चाबी ढूंढनी शुरू कर दिया। big mom की तबाही से पूरा उडोन जो है हिलना शुरू हो चुका है। अब big mom सूप ढूंढना शुरू करती है। इधर बाबा नुकी को पता पड़ता है कि जिस बर्तन में सूप था उसमें तो अब कुछ बचा ही नहीं है। बाबा नुकी बोलता है कि अगर जान प्यारी है तो यहां से भागना शुरू करो। अब big mom बर्तन में नजर मारती है, उसके अंदर उसे कुछ नहीं मिलता है। यहां पे luffy एक नई मुसीबत मोल ले लेता है। गलती से luffy के मुंह से निकल जाता है, ओ ये सूप खाना चाहती है, वो तो हम लोग खा चुके हैं, वो तो बड़ा ही टेस्टी था। अब big mom की नजर luffy की तरफ पड़ती है और वो luffy की तरफ एक मुक्का मारती है जिससे बहुत तेज वेव उठती है। तो जो hyogoro और luffy होते हैं वो एकदम सुमो रिंग के एकदम कोने में पहुंच जाते हैं। तो जो उनका कॉलर होता है वो टिक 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 करना शुरू कर देता है, लेकिन यहां पे तो ये लोग बच जाते हैं। अब big mom एक और घूंसा मारती है जिससे सुमो रिंग टूट जाता है। hyogoro उड़ता हुआ जा रहा होता है, लेकिन अब luffy अपना हाथ लंबा करता है और hyogoro को पकड़ के रिंग में अंदर लेके आता है, लेकिन जो टिक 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 की आवाज होती है वो बंद नहीं हो रही होती है। अब यहां पे हमको लगता है, हम लोगों को यह लगता है कि hyogoro मरने वाला है, लेकिन luffy अपनी नई पावर को खोलने में अब कामयाब होता है। वो जो इतने दिनों से आर्मामेंट हाकी पे काम कर रहा होता है, जो वो रियो पे काम कर रहा होता है, आज वो इसको तुक्के से निकालने में कामयाब होता है और वो अपना कॉलर और hyogoro का कॉलर दोनों का तोड़ने में कामयाब होता है। इस तरीके से hyogoro और luffy आजाद हो जाते हैं। लेकिन जो hyogoro होता है वो big mom के सामने जाके खड़ा हो जाता है और बोलता है कि luffy यही टाइम है कि जो तुमने मोमेंटम अभी बनाया है इसको आजमा क्यों नहीं लेते, big mom के सामने अपने आर्मामेंट हाकी को आजमा क्यों नहीं लेते हो। और यहीं पे एपिसोड खत्म होता है दोस्तों, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।